देखो क्वेश्चन क्या दे रखा है, two cells of EMF E1 and E2 and internal resistance R1 and R2 are connected in parallel. Derive the expression for the EMF and internal resistance of the equivalent cell. इनका जो इक्विवेलेंट सेल बनेगा, मतलब E1 और E2 EMF के दो सेल यहाँ पे कनेक्टेड है, इससे जो टोटल EMF अपने पास आएगा वो कितना आएगा और टोटल इंटरनल रेजिस्टेंस कितना आएगा वो हमको बताना है। दो चीजें हम कैलकुलेट करेंगे। देखो बिल्कुल आसान है। सबसे पहले तो ये बताओ कि ये जो कॉम्बिनेशन है ये कौन सा कॉम्बिनेशन है, सीरीज या पैरेलल? पैरेलल कॉम्बिनेशन है। जब भी आप सेल्स को पैरेलल में कनेक्ट करोगे, जब भी आप सेल्स को पैरेलल कॉम्बिनेशन में कनेक्ट करोगे, क्या चीज दोनों के लिए सेम होगी? Potential difference, terminal potential difference, जिसको मैं P से यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है। तो दोनों सेल के लिए जो चीज कॉमन है वो क्या है? टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस कॉमन है दोनों के लिए, ठीक है जी। अच्छा, यहाँ से ये जो सेल है ये जो करंट फ्लो करेगा, देखो करंट हमेशा सेल के पॉजिटिव टर्मिनल से बाहर निकलता है, तो यहाँ से जो करंट बाहर निकलेगा उसको मैं मान लेता हूँ I one, और दूसरे वाला सेल अलग वोल्टेज का है, अलग ई एम एफ का है, तो इससे जो करंट बनेगा उसको मैं एज्यूम कर लेता हूँ आई टू। तो दोनों जो ब्रांचेज है उनमें पोटेंशियल डिफरेंस तो सेम है, लेकिन करंट की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट होगी। पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या चीज़ ध्यान रखेंगे, टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस हमेशा सेम होगा, करंट डिफरेंट डिफरेंट होगा अकॉर्डिंग टू ईएमएफ और internal resistance of the cells, उसके अकॉर्डिंग होगा ये, ठीक है। तो यहाँ से I one करंट आया, इधर से आई टू करंट आया, तो टोटल मिला के करंट कितना होगा, तो मैं आई बोल देता हूँ, तो आई किसके बराबर होगा यहाँ पे, I one plus I two. Total current कितना बना, I one plus I two. कोई दिक्कत इसमें? इधर से I one करंट आया, इधर से आई टू करंट आया, दोनों मिला के टोटल कितना बना, I one plus I two. तो टोटल करंट यहाँ पे सर्किट में फ्लो होगा I one plus I two के बराबर। इतनी बात क्लियर, ठीक है। अच्छा एक चीज और बताओ, ये जो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस है इसको ईएमएफ के टर्म्स में हम क्या लिख सकते हैं? सेल के लिए मैंने एक रिलेशन बताया था, याद करो कि किसी भी सेल का जो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस है वो बराबर होता है V equals to E minus I into small R. E का मतलब यहाँ पे ईएमएफ है। ईएमएफ किसको बोलते हैं? किसी भी सेल के अक्रॉस जो मैक्सिमम पोटेंशियल डिफरेंस प्रोड्यूस हो सकता है उसको हम ईएमएफ बोलते हैं। और ये माइनस क्यों किए टर्म? क्योंकि जब भी सेल से करंट लिया जाता है तो सेल के इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से कुछ वोल्टेज सेल खुद ही खा जाएगा। कितना वोल्टेज खाएगा ओम्स लॉ के according? I into small R. Small R क्या है इस सेल का? इंटरनल रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे ये वाला जो रिलेशन है ये हमको पहले से पता है।
ठीक है, वी टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस है। जब सेल किसी भी सर्किट में कनेक्ट होता है तो उसके दोनों जो सिरे हैं पॉजिटिव और नेगेटिव, उनके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा उसको हम क्या बोलते हैं, V, terminal potential difference V। ये क्या चीज़ है, जब सेल ओपन सर्किट होगा, किसी सेल में कनेक्टेड नहीं है, तब उसके अक्रॉस जो मैक्सिमम पोटेंशियल डिफरेंस है उसको क्या बोलते हैं, ई एम एफ ई। आई क्या है, सेल से फ्लो होने वाला करंट, और आई आर क्या है, आर का मतलब है internal resistance of the cell. ठीक है जी, ये इक्वेशन हमको पता है। तो इस इक्वेशन को मैं पहले सेल के लिए लगा के देखता हूँ क्या इक्वेशन आती है, है ना। तो इस वाले इक्वेशन को लगाओ फॉर फर्स्ट सेल, तो क्या लिखेंगे, V equals to E M F कितना है इसका, E one minus I, I की जगह आई वन लिखना है, और इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, आर वन। क्या आएगा पहले सेल के लिए। अच्छा जी, यहाँ से आई वन आर वन ये इधर लेके जा रहा हूँ मैं, तो आई वन आर वन को हम किसके बराबर लिख सकते हैं, ये इधर जाएगा, ये इधर आ जाएगा, ई वन माइनस वी। तो यहाँ से बताओ कि मैं आई वन को क्या लिख सकता हूँ, आई वन कैलकुलेट कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, तो आई वन कितना होगा, E one minus V divided by क्या कर दूँ, आर वन। बात समझ में आ गई क्या? तो पहले सेल के लिए हमको आई वन की वैल्यू पता चल गई। इसी तरीके से हम दूसरे सेल के लिए भी आई वन फाइंड करेंगे। कैसे, अब देखो दूसरे सेल के लिए इक्वेशन लिख रहा हूँ मैं, यहाँ पे लिख देता हूँ V इक्वल्स टू क्या लिखूँ बताओ, दूसरे सेल के लिए, इसके अक्रॉस भी टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस V ही है, तो V equal to A two minus I two into R two. जब आप इसको सॉल्व करोगे इसी तरीके से R I two R two को इधर ले जाओगे, इसको उधर ले जाओगे, इस तरीके से सॉल्व करोगे तो आई टू किसके बराबर आएगा, आई टू बराबर आएगा A two minus V divided by क्या कर दूं, आर टू। ठीक है, तो ये अपने पास में आई वन और ये अपने पास में आई टू की वैल्यू आ गई। ठीक है, अब ये जो इक्वेशन हमने अभी बनाई थी कि पहले सेल से आई वन करंट मिला, दूसरे सेल से हमको आई टू करंट मिला, है ना, पहले सेल से कितना करंट मिला आई वन, दूसरे सेल से आई टू, तो टोटल करंट कितना बना I one plus I two. इस इक्वेशन में मैं आई वन और आई टू की वैल्यू पुट करूंगा। ठीक है, तो मैं लिख सकता हूँ I equal to I one की जगह क्या लिखना पड़ेगा बोलो, E one minus V divided by R one plus E two minus V divided by R two. ठीक, अब थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, देखो इसको, I equal to E one upon R one minus V by R one plus E two upon R two minus V by R two. ठीक है, अच्छा यहाँ पे एक चीज नोटिस करो, E one by R one लिखा है, इधर E two by R two लिखा है, तो इन दोनों को एक साथ लिख लो, ये वोल्टेज की टर्म्स है एक तरह से, E one upon R one plus E two upon R two, और ये क्या है V upon R one, V upon R two, इनको एक साथ करके लिख लो, तो माइनस तो कॉमन आ जाएगा और वी भी आप कॉमन ले सकते हो, तो ब्रैकेट में क्या आएगा one by R one plus one by R two. Clear है ये बात? ठीक है, सिंपल। देखो अब ये जो इक्वेशन बनी है, इस इक्वेशन को हम सेल के लिए जो इक्वेशन होते हैं ना, V equals to E minus I R, इससे कंपेयर करेंगे। तो कंपेयर करने के लिए इस फॉर्मेट में लाना पड़ेगा ताकि हम इक्विवेलेंट ई एम एफ और इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस की वैल्यू फाइंड कर पाएँ। तो क्या करना पड़ेगा, इसको V इक्वल टू समथिंग ऐसा बनाना पड़ेगा। तो V वाली जो टर्म है उसको एक साइड में ले आओ, पहले इधर ले आओ इसको, तो V इंटू क्या आ जाएगा one upon R one plus one upon R two equal to इधर क्या लिख दूं, देखो E one upon R one plus E two upon R two minus I. आया समझ में? और अगर मुझे v इक्वल टू ऐसा कुछ बनाना है तो ये वाली टर्म हटानी पड़ेगी, तो मैं one by R one plus one by R two से दोनों साइड में डिवाइड कर देता हूँ। तो v इक्वल टू क्या आ गया, ये तो हट गया डिवाइड करने से, ये बन जाएगा E one upon R one plus E two upon R two divided by one by R one plus one by R two, और ये बन जाएगा माइनस आई और divided by one by R one plus one by R two. आया समझ में? तो ऐसी कुछ इक्वेशन बनी है अपने पास, है ना। अब मैं इसको कंपेयर करूंगा, पहले तो कंपेयर क्यों कर रहा हूँ वो बता देता हूँ। देखो इन दोनों सेल का हमें इक्विवेलेंट ईएमएफ फाइंड करना है और इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस फाइंड करना है। मान लो कि मैंने इन दोनों सेल को पैरेलल में कनेक्ट किया हुआ है और इससे इसका जो इक्विवेलेंट ईएमएफ बनेगा उसको मैं ई इक्विवेलेंट बोल देता हूँ, और जो इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस आएगा उसको मैं आर इक्विवेलेंट बोल देता हूँ। तो उसके लिए आप क्या इक्वेशन लिखते हैं, दोनों सेल मिला के टोटल कितना करंट प्रोड्यूस कर रहे हैं बताओ। टोटल करंट प्रोड्यूस हो रहा है आई, टोटल कितना पोटेंशियल डिफरेंस प्रोड्यूस किया जा रहा है वी के बराबर। तो अगर मैं इस इक्वेशन को इन दोनों सेल के इक्विवेलेंट सेल के लिए लगाता तो क्या आएगा, देखो मुझे इक्वेशन लिखनी पड़ेगी V equal to E equivalent minus I into R equivalent, ऐसा कुछ लिखना पड़ेगा इसी फॉर्मूले से। अगर इन दोनों का इक्विवेलेंट ईएमएफ ई इक्विवेलेंट है और दोनों का मिला के टोटल रेजिस्टेंस कितना है आर इक्विवेलेंट, तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आप क्या इक्वेशन लिखोगे, ऐसा कुछ लिखोगे। जब मैंने इन दोनों सेल के लिए इक्वेशंस के अकॉर्डिंग सॉल्व किया तो मुझे ये ऐसा कुछ आंसर मिला। अब इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को कंपेयर कर लो, कंपेयर करोगे तो देखोगे V की जगह V है, I की जगह I है, ये जो E इक्विवेलेंट है इसकी जगह कौन आ गया, E one upon R one plus E two upon R two divided by one upon R one plus one by R two.
और आई के मल्टीप्लाई में कौन आ गया, one upon one upon R one plus one upon R two, तो वो किसकी वैल्यू होनी चाहिए, आर इक्विवेलेंट की वैल्यू होनी चाहिए। समझ में आया? तो कंपैरिजन करने से मुझे, अब मैं इसको लिख रहा हूँ अगली स्लाइड के अंदर, अगले पेज पे लिख देता हूँ। मुझे ये मिला कि जो ई इक्विवेलेंट निकल के आया सॉल्व करने पे वो आया E one upon R one plus E two upon R two divided by one upon R one plus one upon R two, और आर इक्विवेलेंट कितना आया, वो आया one upon one upon R one plus one upon R two. आप चाहो तो इसका उल्टा कर दो, उल्टा करोगे तो देखो वन अपॉन ये आर इक्विवेलेंट बन जाएगा और आपको लगेगा कि ये तो वही फॉर्मूला है जो पैरेलल कॉम्बिनेशन में हम रेजिस्टेंसेस के लिए यूज़ करते हैं, तो वही लगेगा, क्योंकि देखो दो सेल जब पैरेलल में कनेक्टेड है, यहाँ पे देखो दो सेल जब पैरेलल में कनेक्टेड है तो इनका रेजिस्टेंस आपस में पैरेलल में कनेक्ट हो गया, इसलिए इन, इन दोनों सेल का जो इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो तो कितना आ रहा है, वो आ रहा है one upon R equivalent equal to one by R one plus one by R two के बराबर। भाई इसको सॉल्व करोगे, सिंप्लीफाई करोगे तो यही बनेगा, इसका मतलब वही फॉर्मूला निकल के आना चाहिए था, देखो वही आ रहा है। और इक्विवेलेंट ईएमएफ के लिए ये वाला फॉर्मूला आएगा, ये वाला फॉर्मूला यूज करना है। इसमें एक स्पेशल केस ये हो सकता है कि जो दोनों सेल हैं ये अभी तो देखो एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहे हैं, हो सकता है इनमें से एक उल्टा कनेक्टेड हो, तो अगर कोई उल्टा कनेक्टेड होगा तो वो फिर माइनस करना पड़ेगा उसका वोल्टेज। जैसे अभी हमने क्या लिखा है यहाँ पे, E one upon R one plus E one E two upon R two, तो अगर एक सेल उल्टा कनेक्टेड है तो यहाँ पे माइनस आएगा फिर बीच में, समझ में आई? तो इस तरीके से ये वाला फॉर्मूला यूज करके आप जब भी दो सेल पैरेलल में कनेक्टेड हो तो उनका इक्विवेलेंट ईएमएफ फाइंड कर सकते हो, और ये वाला फॉर्मूला यूज करके इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस फाइंड कर सकते हो। एक एग्जाम्पल देता हूँ, देखो एग्जाम्पल लो, इस सर्किट का मुझे इक्विवेलेंट ईएमएफ फाइंड करके बताओ। ये दस वोल्ट का सेल है, ये पाँच वोल्ट का सेल है, दो चीज़ें बतानी है, एक तो इक्विवेलेंट ईएमएफ और एक equivalent internal resistance. Internal resistance इसका टू ओम और इसका भी टू ओम है। चलो दोनों चीज़ें कैलकुलेट करके बताओ, इस पैरेलल कॉम्बिनेशन का इक्विवेलेंट ईएमएफ कितना आएगा और इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस कितना आएगा, ये दोनों चीज़ें कैलकुलेट करके बताओ। फॉर्मूला आपके सामने लिखा हुआ है। देखो जो इक्विवेलेंट ईएमएफ आएगा वो तो कितना आएगा, ई वन यानी कि ten upon R one, R one two है, plus E two upon R two, E two यहाँ पे फाइव है, आर की वैल्यू टू है, डिवाइडेड बाई क्या करना है, one by R one, one by two plus one by two. वैसे आप थोड़ा सा सिंप्लीफाई भी कर सकते हो इसको, R one R two L C M लेके सॉल्व करोगे ना इसको तो ऊपर तो बन जाएगा E one R two plus E two R one divided by R one plus R two, ऐसा भी कर सकते हो। लेकिन आप तो ये वाला फॉर्मेट याद रखो क्योंकि दो सेल के लिए ये वाला फॉर्मूला है और तीन सेल होते तो क्या करते, तीन सेल होते तो इसमें क्या करते फॉर्मूले में, तो यहाँ पे plus E three upon R three divided by plus one by R three और आ जाता। तो जितने ज़्यादा सेल कनेक्टेड होंगे उतनी टर्म्स बढ़ती जाएँगी, ठीक है। तो अभी इसका आंसर क्या आएगा, तो ये आएगा फाइव प्लस टू पॉइंट, यानी कि सेवन पॉइंट फाइव हुआ क्या ये ऊपर, तो नीचे हो गया वन, ये हो गया सेवन पॉइंट फाइव, यही आ रहा है क्या? तो देखो एक दस वोल्ट का सेल है, एक पाँच वोल्ट का सेल है, लेकिन दोनों का मिला के टोटल ईएमएफ कितना मिल रहा है, सेवन पॉइंट फाइव वोल्ट मिल रहा है, है ना। अगर ये दोनों बराबर ईएमएफ के होते हैं ना तब तो आंसर क्या आता, अगर ये आइडेंटिकल सेल होते, दोनों सेल अगर आइडेंटिकल होते तब दोनों सेल का जितना ईएमएफ है उतना ही इक्विवेलेंट ईएमएफ भी आता, लेकिन अभी अलग क्यों आ रहा है, क्योंकि दोनों अलग-अलग वोल्टेज के हैं। और इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस कितना मिलेगा बताओ, तो one by two plus one by two यानी कि वन आएगा, वन का उल्टा करोगे क्योंकि आर इक्विवेलेंट फाइंड करने के लिए जो भी आता है उसका उल्टा करना पड़ता है, तो वन ही आएगा। तो आंसर क्या आ गया, क्लियर एकदम। अगला क्वेश्चन है, two cells of EMF 1.5 volt and 2 volt having internal resistance 0.2 ohm and 0.3 ohm respectively are connected in parallel. Calculate the EMF and internal resistance of the equivalent cell. बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। पहला सेल कितने वोल्टेज का है, तो E वन दे रखा है 1.5 वोल्ट, इंटरनल रेजिस्टेंस दे रखा है, इंटरनल रेजिस्टेंस दे रखा है 0.2 ओम, ठीक है। दूसरे सेल का वोल्टेज कितना है, ईएमएफ कितना है, 2 वोल्ट, और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना दिया हुआ है, 0.3 ओम। ये लो जी, तो आपको जैसे ई इक्विवेलेंट फाइंड करना है तो फॉर्मूला है E one upon R one plus E two upon R two divided by one by R one plus one by R two. थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं इसको। वैसे E one R two plus E two R one divided by, जब आप एलसीएम लेके सॉल्व करोगे तो ये ऐसा कुछ बनेगा, ठीक है। वैल्यूज पुट कर रहा हूँ, देखो ई वन कितना है one point five, R two, R two है zero point three plus E two two और R one zero point two divided by क्या करना है, R one plus R two zero point two plus zero point three कितना आएगा, ये आएगा जीरो पॉइंट फोर फाइव और ये कितना आएगा जीरो पॉइंट फोर डिवाइडेड बाई क्या आएगा जीरो पॉइंट फाइव, तो ये कुछ बनेगा zero point eight five divided by zero point five, कितना आएगा वन पॉइंट सेवन आएगा क्या, सही है बोलो।
ये लो, ठीक। और दूसरी चीज़ क्या पूछी, आर इक्विवेलेंट पूछा है। तो देखो आर इक्विवेलेंट फाइंड करने के लिए पहले one upon R equivalent find करना प-, पड़ेगा पैरेलल कॉम्बिनेशन में। तो ये आएगा one by zero point two plus one by zero point three, LCM लेके सॉल्व करोगे तो zero point two into zero point three, ऊपर आएगा zero point three plus zero point two, zero point five divided by zero point zero six, है ना, ये वन अपॉन आर इक्विवेलेंट आएगा। आर इक्विवेलेंट कितना किया, ठीक है, तो ये ऊपर चला जाएगा zero point zero six divided by क्या आएगा जीरो पॉइंट फाइव, जो भी आएगा यानी जीरो पॉइंट वन टू ओम। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, two cells E1 and E2 in the given circuit diagram have an EMF of 5 volt and 9 volt and internal resistance 0.3 ohm and 1.2 ohm respectively. Calculate the value of current flowing through the resistance of 3 ohm. ये जो 3 ओम रेजिस्टेंस है इससे कितना करंट फ्लो रहा है ये हमको कैलकुलेट करके बताना है। समझ में आया क्वेश्चन? देखो सबसे पहला काम क्या करोगे, तो दोनों सेलों का इक्विवेलेंट ईएमएफ फाइंड करके यहाँ पे पुट कर दो। सीरीज कॉम्बिनेशन में तो सीधा ही है, दोनों का इंटरनल रेजिस्टेंस कितना होगा R one plus R two, और ईएमएफ कितना होगा E one plus E two. अगर दोनों एक डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहे हैं तो, अगर दोनों सेल अपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहे हैं तो दोनों का ईएमएफ क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। अब देखो दोनों, ये वाला सेल इधर करंट फ्लो करेगा, पॉजिटिव टर्मिनल से करंट बाहर निकलेगा, इसमें इधर निकलेगा, तो ये तो उल्टा हो गया, तो इनको माइनस करना पड़ेगा। तो प्लस माइनस फिर किसके अकॉर्डिंग दिखाओगे भाई, दोनों को माइनस तो कर लोगे लेकिन वोल्टेज में एक प्लस एक माइनस टर्मिनल दिखाओगे इक्विवेलेंट सेल के लिए, तो वो किसके अकॉर्डिंग दिखाओगे, ज़्यादा वोल्टेज के सेल के अकॉर्डिंग। 9 वोल्ट वाला ज़्यादा है ना, तो इसके अकॉर्डिंग आपको जो, अ, एक तरह से प्लस या माइनस है वो आपको दिखाना है। फिर अपन क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले टोटल करंट फाइंड करेंगे और उसके बाद में फिर इसमें करंट फाइंड कर पाएँगे। देखो सबसे पहले तो ये देखो, ये दोनों सेल अपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहे हैं। ये वाला जो सेल है ये इधर करंट फ्लो करेगा, ये वाला जो सेल है ये इधर करंट फ्लो करेगा, तो दोनों का करंट अपोजिट डायरेक्शन में होने से क्या होगा भाई, इन दोनों का ईएमएफ माइनस करके लिखना पड़ेगा। तो इसका जो इक्विवेलेंट ईएमएफ बनेगा वो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, ज़्यादा वोल्टेज वाले सेल के अकॉर्डिंग बनेगा, इधर प्लस इधर माइनस, और इक्विवेलेंट ईएमएफ कितना लेना पड़ेगा, तो 9 में से 5 को माइनस कर दो, 4 वोल्ट। और दोनों का मिला के टोटल इंटरनल रेजिस्टेंस कितना दिखाना है, तो 0.3 प्लस 1.2 कितना हुआ, 1.2 प्लस 0.3 यानी कि 1.5 ओम। आया समझ में? फिर यहाँ पे बाकी का सर्किट मैं एज इट इज ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, उसमें मैंने कोई चेंज नहीं किया है। देखो बाकी का सर्किट हम एज इट इज ड्रॉ कर देंगे। ये है थ्री ओम रेजिस्टेंस, ये है सिक्स ओम रेजिस्टेंस, यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव ओम रेजिस्टेंस, ठीक है। अच्छा, इतनी बात क्लियर है हमको। अब सबसे पहले तो टोटल करंट कितना होगा सर्किट में वो फाइंड करेंगे, और उसके लिए आपको सर्किट का टोटल रेजिस्टेंस फाइंड करना पड़ेगा। कैसे फाइंड करोगे? देखो ये दोनों रेजिस्टेंस कैसे कनेक्टेड है, पैरेलल में कनेक्टेड है। पैरेलल में इनका इक्विवेलेंट कितना आएगा, one by R P equal to one by three plus one by six, जिसको सॉल्व करोगे तो one by R P equal to क्या बनेगा, तो वन बाई थ्री और वन बाई सिक्स, एलसीएम आएगा सिक्स, ये आएगा टू प्लस वन यानी कि थ्री बाई सिक्स यानी वन बाई टू। तो आर पी अपने पास कितना आया, टू ओम। अगर ये टू ओम है और ये फोर पॉइंट फाइव ओम है और ये इंटरनल रेजिस्टेंस वन पॉइंट फाइव ओम है, तो पूरे सर्किट का मिला के टोटल रेजिस्टेंस कितना बनेगा, इन दोनों का तो कितना आया टू, फिर ये जो भी आएगा वो इसके साथ सीरीज में होगा, और सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस हमेशा सर्किट में सीरीज में काउंट होता है, तो एक तरह से इन दोनों का इक्विवेलेंट टू ओम, ये फोर पॉइंट फाइव ओम और ये वन पॉइंट फाइव ओम, ये तीनों ही क्या हो गए, सीरीज में हो गए। तो इनका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा वो आएगा, अ, two plus four point five plus one point five, कितना बनेगा, एट ओम बनेगा। तो सर्किट में जो टोटल करंट यहाँ से फ्लो हो रहा होगा, टोटल करंट जो सर्किट में फ्लो हो रहा होगा कितना होगा वो, पहले टोटल करंट फाइंड कर रहे हैं हम लोग, तो आई इक्वल टू होगा टोटल ईएमएफ कितना है दोनों सेल का मिला के फोर वोल्ट, और टोटल रेजिस्टेंस कितना है सर्किट का एट ओम, है ना, तो ये आएगा जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। ये आ गया अपने पास टोटल करंट। लेकिन हमको ये नहीं पूछा, हमको पूछा है इस वाले रेजिस्टेंस में थ्री ओम रेजिस्टेंस में कितना करंट फ्लो होगा, ठीक है। तो इस वाले रेजिस्टेंस में करंट है सपोज करो आई वन, इस वाले रेजिस्टेंस में करंट है मान लो आई टू। अब ये कैसे फाइंड करेंगे कि करंट किस हिसाब से डिवाइड होगा, तो यहाँ पे एक रूल है जिसको हम करंट डिवीजन रूल बोलते हैं, उसको आप यूज कर सकते हो। अब करंट डिवीजन रूल को थोड़ा समझना। करंट डिवीजन रूल ये बोलता है कि अगर कहीं भी टोटल करंट आई आगे जाके टू पार्ट्स आई वन और आई टू में डिवाइड हो रहा हो, दो ब्रांचेज में अगर ये तरीके से डिवाइड हो रहा हो, दोनों ब्रांचेज का रेजिस्टेंस है आर वन और आर टू, फिर ये वापस टोटल होके आई बन जाएगा इधर, ठीक है। तो आई करंट अगर आगे जाके टू पार्ट्स में डिवाइड हो रहा हो तो पहली वाली जो ब्रांच है उसमें जो करंट होगा आई वन वो बराबर होगा टोटल करंट इनटू जिस ब्रांच में करंट कैलकुलेट करना है उसके अलावा जो दूसरी ब्रांच है उसका रेजिस्टेंस, मल्टीप्लाई में क्या आएगा दूसरी ब्रांच का रेजिस्टेंस कितना R two divided by sum of resistances.
R one plus R two. आया समझ में? अगर मुझे I one कैलकुलेट करना है तो मैं क्या करूँगा, टोटल करंट को दूसरी ब्रांच के रेजिस्टेंस से मल्टीप्लाई करूँगा, डिवाइडेड बाई क्या करना है, दोनों ब्रांच का टोटल रेजिस्टेंस। ठीक है जी, ये आ गया I one. इसी तरीके से आई टू क्या आएगा, बोलो आई टू क्या आएगा? तो अगर टोटल करंट पता है और दूसरी ब्रांच का रेजिस्टेंस पता है तो उनको मल्टीप्लाई करो, आर वन से मल्टीप्लाई कर दो और फिर डिवाइडेड बाई क्या क्या होगा, दोनों ब्रांच का टोटल रेजिस्टेंस। ये लो जी, तो ये जो रूल है इसको हम बोलते हैं करंट डिवीजन रूल। ये कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं है, ये मेथड से ही आया है। वैसे देखो मैं इसके पीछे लॉजिक बता देता हूँ। हमको पता है कि ये दोनों ब्रांचेस कैसे हैं, पैरेलल में कनेक्टेड है, और पैरेलल में इन दोनों को जो पोटेंशियल डिफरेंस मिल रहा होगा वो सेम मिल रहा होगा, लेकिन करंट अलग-अलग डिवाइड हो रहा होगा according to value of resistance. अब हमको पता है कि I equal to V by R होता है, यानी I अगर V कांस्टेंट हो, दोनों के लिए V कांस्टेंट है, दोनों के लिए V कॉमन है, एक ही है, तो I equal to V by R वाले फॉर्मूले से I और R क्या होंगे, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे। इसलिए मैंने जब I one कैलकुलेट किया तो मैंने दूसरी ब्रांच के रेजिस्टेंस से इसको मल्टीप्लाई किया है, और जब आई टू कैलकुलेट कर रहा हूँ तो इसको मैं पहली वाली ब्रांच के रेजिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ आई को। तो आई को डिवाइड करना है रेशियोज में, तो I one और आई टू का रेशियो क्या आएगा, R two upon R one के बराबर आएगा, क्योंकि आई और आर क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। बात समझ में आ रही है क्या? इसलिए ऐसा रूल बनता है। तो ये आप डायरेक्ट लगा सकते हो, इसको हम क्या बोलते हैं, करंट डिवीजन रूल बोलते हैं। कौन सा रूल, करंट डिवीजन रूल। तो करंट डिवीजन रूल के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे अगर I one कैलकुलेट करूँ तो ब-, बताओ मुझे क्या करना है। अगर I one कैलकुलेट करना है तो मुझे लिखना होगा I one बराबर I one बराबर तो टोटल करंट, टोटल करंट कितना आया था 0.5, इसको दूसरी ब्रांच के रेजिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर दो। दूसरी ब्रांच का रेजिस्टेंस कितना है 6, divided by sum of resistances, दोनों ब्रांच का रेजिस्टेंस का सम कितना है थ्री प्लस सिक्स यानी कि 9। तो बताओ कितना आएगा, यह आएगा थ्री बाई नाइन यानी कि वन बाई थ्री एम्पियर। ये आ गया अपने पास में I one. और इसी तरीके से आप चाहो तो आई टू भी कैलकुलेट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उसमें, ठीक। अगला क्वेश्चन है, under what conditions will the current in wire be the same when connected in series and in parallel of n identical cells each having internal resistance small r and external resistance capital R। अगर मैं n सेल्स को सीरीज में और उन्हीं n सेल्स को पैरेलल में कनेक्ट कर दूं आपस में, तो कौन सी कंडीशन में करंट मुझे सेम मिलेगा?
एन सेल्स को सीरीज में लगाना है, फिर उन्हीं एन सेल्स को पैरेलल में लगाना है एक रेजिस्टेंस आर के अक्रॉस। तो कौन सी कंडीशन में दोनों ही सिचुएशंस में आपको करंट सेम मिलेगा, मतलब क्या रिलेशन बनेगा, ये हमको फाइंड करके बताना है। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। देखो क्या बोला इसने, हिंट दिया है कुछ। इसने बोला कि एन आइडेंटिकल सेल है और हर एक का इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर है, ईएमएफ हम ई मान लेते हैं। पहले उनको कैसे कनेक्ट करना है सीरीज में, और उसके बाद में उस-, उनको कैसे कनेक्ट करना है, पैरेलल में कनेक्ट करना है। मान लो कि एन सेल्स है और इनको आपने इस तरीके से सीरीज में कनेक्ट कर दिया। कितने सेल हैं, एन सेल्स। एक रेजिस्टेंस आर के क्रॉस इनको कनेक्ट करना है, कर दिया connect. Total current I flow रहा होगा सर्किट में इस कंडीशन में, ठीक है। आई वन बोल देता हूँ उस करंट को। करंट कितना है, आई वन। पहला जो सेल है उसका ई एम एफ है ई, दूसरे का ई, तीसरे का ई, ऐसे एन सेल है, हर एक का इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर। तो टोटल ई एम एफ कितना मिलेगा अगर पूछा जाए तो, तो ई इक्विवेलेंट कितना होगा बोलो, N into E, E plus E plus E ऐसे ऐड करोगे तो एन इंटू ई आएगा। इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस कितना बनेगा, तो R plus R plus R, तो ये एन आर आएगा, ठीक है। अच्छा, अगर आपको पूछा जाए कि सर्किट में करंट कितना है, तो आई इक्वल टू होता है टोटल वोल्टेज जो कि ई एम एफ एन ई के बराबर होगा divided by total resistance of the circuit. तो इन सेल्स का तो कितना है एन आर, और फिर उसमें ये भी ऐड करो, ये भी काउंट होगा, तो N R plus capital R, ये हुआ करंट। पहले केस में करंट को हमने आई वन बोल रखा है, तो आई वन की वैल्यू ये निकल के आ गई। सेकेंड केस में इसने बोला कि इन्हीं सेल्स को हमने पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। अब ये मान लो कि ये सेल है, कितने सेल हैं ऐसे, एन सेल्स, और इन एन सेल्स को हमने आपस में कैसे कनेक्ट किया है बोलो, तरीके से इनको पैरेलल में कनेक्ट किया है उसी रेजिस्टेंस कैपिटल आर के अक्रॉस, ठीक है जी। अब जो करंट सर्किट में फ्लो होगा उसको आई टू मान लो। सेकंड केस में करंट अलग होगा क्योंकि पैरेलल कॉम्बिनेशन है। हर एक सेल इक्वल ई एम एफ का है जितने भी हैं, इनका इंटरनल रेजिस्टेंस भी बराबर है। तो इस केस में बताओ कि इक्विवेलेंट ई एम एफ कितना मिलेगा। तो अगर आइडेंटिकल सेल पैरेलल कॉम्बिनेशन में कनेक्टेड हो तो उनका जो टोटल ई एम एफ है वो एक सेल के ई एम एफ के बराबर ही होता है। इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस कितना मिलेगा, तो ये कितने सेल है, एन, जो पैरेलल में कनेक्टेड है, तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट ये आएगा one by R plus one by R. ऐसे कितनी बार करना पड़ेगा, एन टाइम्स करना पड़ेगा, तो ये आ जाएगा एन बाई आर, लेकिन ये तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट की वैल्यू आएगी, आर इक्विवेलेंट क्या बनेगा, आर बाई एन बनेगा, है ना। अच्छा, करंट कितना होगा इस केस में, तो आई टू बोल देते हैं करंट को, आई टू बराबर होगा टोटल ई एम एफ ई है और टोटल जो रेजिस्टेंस होगा सर्किट का इन सेल्स का तो कितना है आर बाई एन, और ये और काउंट होगा इसमें सीरीज में कैपिटल आर। ये आ गया अपने पास में सेकंड केस में करंट। अब हिंट इसने ये दिया है कि ये जो करंट होगा दोनों कंडीशन में ये सेम होना चाहिए, है ना। In wire, current in a wire be the same, मतलब करंट सेम होना चाहिए, आई वन आई टू क्या होनी चाहिए बराबर। अब आई वन आई टू कब बराबर होंगे, पुट करके देखते हैं इनको। When I one equals to I two, check करते हैं। आई वन ये है N E by N R plus capital R, और ये बराबर होना चाहिए इसके ई अपॉन, तो थोड़ा सिंप्लीफाई करना चाहो तो आप इसको क्या लिख सकते हो, एन को एलसीएम लेके सॉल्व करोगे तो ये एन ऊपर चला जाएगा, तो इसको मैं लिख देता हूँ एक बार, इसको लिख सकते हो N E divided by small R plus N R, ऐसा कुछ लिख सकते हो, N E divided by R plus R. आया समझ में? सॉल्व करो, एन ई से एन ई उड़ गया, ये दोनों देखो ये अगर कैंसिल हो गए तो ये आपस में बराबर होने चाहिए, तभी ये इक्वेशन सेटिस्फाई होगी, यानी N R plus capital R equal to क्या लिख दूं, आर प्लस एन आर, ऐसा कुछ बना। आया समझ में? थोड़ा सिंप्लीफाई करो इसको। देखो स्मॉल आर वाली टर्म एक साइड में ले आते हैं, तो इधर ले आता हूँ, तो आर कॉमन लिया तो यह एन माइनस वन, और कैपिटल आर उधर कॉमन ले लो, इसको आर को उधर ले जाओ, तो ये आएगा एन माइनस वन, अगेन इधर दोनों साइड में एन माइनस वन भी कैंसिल, तो स्मॉल आर इक्वल टू क्या आ गया, कैपिटल आर। क्या कंडीशन निकल के आई कि अगर आपके पास एन सेल है तो एक बार आप उनको सीरीज में लगाते हो किसी रेजिस्टेंस के क्रॉस और एक बार उनको पैरेलल में लगाते हो उसी रेजिस्टेंस के क्रॉस, तो उन दोनों कंडीशंस में, है ना, दोनों कंडीशन में आपको सेम करंट एक ही सिचुएशन में मिल सकता है। कब? जब स्मॉल आर यानी किसी एक सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के बराबर हो। आप जितने भी सेल लगाओगे उनमें से किसी भी एक सेल का, है तो सारे एक जैसे ही, उनमें से किसी एक सेल का जो इंटरनल रेजिस्टेंस होगा स्मॉल आर, वो किसके बराबर होना चाहिए, एक्सटर्नल सर्किट में जो भी रेजिस्टेंस कनेक्ट कर रहे हो उसके बराबर होना चाहिए। तो अगर ऐसा है तो उस कंडीशन में आपको करंट सेम मिलेगा। दोनों ही सिचुएशन में आई वन और आई टू क्या होंगे, बराबर होंगे। आया समझ में? ठीक है, cbse 2019 में आया था ये क्वेश्चन, देखो।